नमस्कार, आप देख रहे हैं ABP Ganga, मैं हूं स्नेहलता और चलिए उत्तराखंड प्राइम की शुरुआत करते हैं, जहां उत्तर प्रदेश के पूर्व सीएम कल्याण सिंह के निधन पर CM Pushkar Singh dhami ने दुख जताया है। सीएम ने कहा कि देश ने एक बहुत बड़े नेता को खोया है। उधर कैबिनेट मंत्री बिशन सिंह चुफाल ने भी कल्याण सिंह के निधन पर दुख जताया है।
उत्तर प्रदेश समेत पूरे भारतवर्ष के हमारे शिखर पुरुष थे, स्तंभ थे और उन्होंने संपूर्ण जीवन भर पिछड़ों के लिए, दलितों के लिए, शोषितों के लिए, वंचितों के लिए लगातार उन्होंने काम किया, संघर्ष किया और भारतीय जनता पार्टी को खड़ा करने में उनका बहुत बड़ा योगदान था। भगवान राम का अयोध्या में भव्य मंदिर बने, इसके लिए उन्होंने अपनी सरकार कुर्बान कर दी और साथ ही साथ यह भी कहा था कि इसके लिए और भी कितनी भी सरकारें कुर्बान करनी क्यों ना पड़े, हम उसके लिए कुर्बान करने के लिए तैयार हैं।
बहुत कुछ सीखा हमने उनसे, कल्याण सिंह जी से। आज कल्याण सिंह जी हम लोगों के बीच से चले गए। परम परमेश्वर परमात्मा से प्रार्थना करते हैं कि उनकी आत्मा शांति मिले। जो उन्होंने विशेषकर जो सज्जन चल रहा था, जिसमें पहले प्रदेश का जो उत्तराखंड राज्य जो आंदोलन चला था, पहली बार प्रस्ताव यदि भेजा किसी ने तो उत्तर प्रदेश से कल्याण सिंह सरकार ने, मुख्यमंत्री जब थे, उन्होंने अलग राज्य का प्रस्ताव केंद्र को भेजा था उस समय।
तो कल्याण सिंह के निधन पर उत्तराखंड में एक दिन का राजकीय शोक रखा गया है। इस पर सीएम धामी ने ट्वीट करके जानकारी दी है। धामी ने ट्वीट करके लिखा है कि लोकप्रिय जन नेता आदरणीय कल्याण सिंह जी के निधन पर राजकीय शोक रखा गया है। आज होने वाले सभी कार्यक्रमों को निरस्त कर दिया गया है। परम श्रद्धेय कल्याण जी को पुनः अपूर्णीय श्रद्धांजलि, ये ट्वीट किया है। और कल उत्तराखंड विधानसभा का मानसून सत्र शुरू होने जा रहा है, जबकि 27 अगस्त तक ये चलेगा। मगर सत्र से पहले नेता प्रतिपक्ष इंदिरा हृदयेश दिवंगत नेताओं को श्रद्धांजलि भी दी जाएगी। सीएम बनने के बाद Pushkar Singh dhami ने बतौर नेता सदन ये पहला सत्र अटेंड करना है, जबकि प्रीतम सिंह को नेता प्रतिपक्ष की भूमिका में हम देखेंगे, जबकि बंशीधर भगत संसदीय कार्य मंत्री की जिम्मेदारी संभालेंगे। सत्र के दौरान कोविड प्रोटोकॉल का पूरी तरीके से पालन किया जाएगा, जबकि डबल डोज लगवा चुके विधायकों को बगैर कोविड नेगेटिव रिपोर्ट के ही एंट्री दी जाएगी। सदन में 40 विधायकों के बैठने की व्यवस्था की गई है। कक्ष संख्या 107 में 30 विधायकों की बैठने की व्यवस्था है। उधर विपक्ष की बात कर लें आप तो बेरोजगारी, महंगाई और भ्रष्टाचार के मुद्दे पर हंगामा हो सकता है, जबकि भू कानून और देवस्थानम बोर्ड का मुद्दा भी सदन के भीतर उठाया जा सकता है।
एसओपी है जो बाहर के राज्य से बाहर के और राज्य के अंदर आ रहे हैं और उसमें निर्णय लिया हुआ है कि जो डबल डोज वैक्सीन की जिसने लगा दी और 15 दिन उसको हो गए हैं तो उसको RT-PCR की नेगेटिव रिपोर्ट की आवश्यकता नहीं है, एक। और यदि जिसको दूसरी डोज के आधार पे यदि उसे 15 दिन नहीं हुए हैं या उसने नहीं लगाई है तो फिर उसका RT-PCR कराना चाहिए और उसकी नेगेटिव रिपोर्ट मांगनी चाहिए। तो इन बिंदुओं पे अभी हमारा बातचीत हुई है और मैं ये समझता हूँ कि हम इस SOP का पालन करेंगे कि जो भी माननीय विधायकगण या अन्य और लोग जो इस दौरान विधानसभा सत्र के लिए अधिकृत हैं वो डबल डोज जिनको लगी है और 15 दिन दूसरी डोज के बाद उनके पास हो गए हैं, उनको फिर RT-PCR की नेगेटिव रिपोर्ट की आवश्यकता नहीं है, नहीं लेंगे। और यदि उसकी डबल डोज का यानी दूसरी डोज नहीं लगी है या 15 दिन नहीं हुए तो उसका RT-PCR negative report मांगेंगे।
देहरादून से खबर मिल रही है, सत्र को लेकर कांग्रेस विधान मंडल दल की बैठक की खबर है, जहां नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंह, हरीश रावत भी मौजूद हैं और तमाम बड़े नेता इस वक्त मौजूद हैं वहां पर। विधानसभा सत्र को लेकर कांग्रेस ने रणनीति बनाई है और माना यह जा रहा है कि सदन में महंगाई, बेरोजगारी, देवस्थानम बोर्ड और भू कानून का मुद्दा उठाया जा सकता है। तो देखिए, एक तरफ तैयारी है सत्र की तो दूसरी तरफ ये बैठक की खबर है। विधानसभा का मानसून सत्र कल से शुरू होने जा रहा है। हालांकि सरकार ने विपक्ष से सहयोग की उम्मीद जताई है, लेकिन जिस तरीके से कांग्रेस के तेवर नजर आ रहे हैं उसे देखकर इसकी संभावना कम ही दिख रही है। पहली बार नेता प्रतिपक्ष के तौर पर सदन में कांग्रेस की तरफ से मोर्चा संभालने जा रहे हैं प्रीतम सिंह, जिन्होंने कहा सहयोग तो रहेगा लेकिन जनता के मुद्दों पर सवाल तो पूछा ही जाएगा। 5 दिन चलने वाले इस सत्र में कांग्रेस उन तमाम मुद्दों को उठाएगी जिसका सरोकार जनता का है। तो फिर ये तमाम बातें भी कहते नजर आए हैं नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंह। अपनी रणनीति साझा की है। सहयोग की बात पर, सवाल पर कहते हैं कि जनता के सवाल उठाए तो जाएंगे ही।
उत्तराखंड विधानसभा का मानसून सत्र 23 अगस्त से शुरू हो रहा है, उसके लिए पूरी तैयारियां हो गई हैं। सरकार अपने स्तर से तैयारियों में जुटी है और विपक्ष ने भी सरकार को घेरने की रणनीति बना दी है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंह जी हैं। सर, काफ़ी महत्वपूर्ण सत्र होने वाला है और आपका तो लंबा अनुभव भी है, लेकिन नेता प्रतिपक्ष के तौर पर आप पहली बार जा रहे हैं, कितना आक्रामकता रहेगी?
नहीं, देखिए, विधानसभा में पहली बार जाने का अवसर नहीं मिला है, पांचवी बार विधायक हूँ।
और सत्ता पक्ष सदस्य के रूप में भी और विधायक के रूप में भी सदन में गया हूँ। नेता प्रतिपक्ष के रूप में नई जिम्मेदारी मिली है। हमारी कोशिश होगी, हमारा प्रयास होगा कि उत्तराखंड की जो समस्याएं हैं उन तमाम विषयों को जो है हम सदन के अंदर जो है उठाने का काम करें, सरकार को घेरने का काम करें।
मुख्य मुद्दे सर क्या होंगे जिसमें सरकार को पूरी तरह से घेरा जाएगा, क्योंकि चुनावी वक्त है और चुनावों में विपक्ष पर पूरी तरह से जनता की नज़र है कि क्या मुद्दे उठाने वाले।
नहीं, देखिए, प्रश्न चुनाव का नहीं है, ये सतत चलने वाली प्रक्रिया है जिसमें 5 वर्ष के अंतराल में जो है कई बार सदन होता है और सदन के अंदर पक्ष विपक्ष होता है। और स्वाभाविक बात है, उत्तराखंड की नज़र जो है सरकार पर भी रहती है और विपक्ष पर भी रहती है। 2017 में प्रचंड बहुमत से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी और हमें विपक्ष की भूमिका उत्तराखंड के लोगों ने दी है। जहाँ तक आपने कहा मुद्दों की बात है, मुद्दों की कोई कमी नहीं है, लेकिन 4 दिन के इस सत्र में तमाम विषयों का समायोजन कर पाना बड़ा मुश्किल है। आज किसान सड़क पर संघर्ष कर रहा है, नौजवान सड़क पर संघर्ष कर रहा है, महंगाई अपने चरम पर है, अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से ध्वस्त है, विकास के कार्य अवरुद्ध है, पारदर्शी और भ्रष्टाचार मुक्त सरकार देने का वादा किया था, लोकायुक्त का कहीं अता पता नहीं है, कोरोना की महामारी से लड़ने में सरकार पूरी तरीके से अक्षम साबित हुई है। हरिद्वार में कुंभ के दरमियान जो कोविड टेस्ट हुआ है उसका भ्रष्टाचार मैं समझता हूँ आमजन के जेहन में है। भू कानून को लेकर के लोग संघर्ष कर रहे हैं, तीर्थ पुरोहित सड़कों पर संघर्ष करने का काम कर रहे हैं। एक विषय हो तो मैं कहूँ बड़ी लंबी चौड़ी फहरिस्त है।
10 का दम भारी पड़ेगा सरकार।
स्वाभाविक बात है, मैंने कहा कि हम 10 जरूर हैं, वैसे हम 11 थे, लेकिन दुर्भाग्य है हमारा कि हमारी नेता प्रतिपक्ष इंदिरा हृदयेश जी हमारे बीच नहीं रही, लेकिन जो रास्ता उन्होंने दिखाया है उस रास्ते पर हम चलते हुए जो है सरकार को घेरने का भरकस प्रयास।
दो प्राइवेट बिल लेके आ रहे हैं आप, भू कानून और देवस्थान, क्या सरकार अपसेट करेगी उसे कितना?
नहीं, देखिए, हर सदस्य को जो है प्राइवेट बिल लाने का अधिकार है और हमारे सदस्यों ने 2 प्राइवेट बिल सदन के अंदर लाए हैं। सरकार से कहना चाहेंगे सरकार उस पर बहस कराए। उत्तराखंड के लोग देखना चाहते हैं कि भू कानून के परिप्रेक्ष्य में सरकार का क्या नज़रिया है और इसके साथ साथ जो है तीर्थ पुरोहित सड़क पर संघर्ष कर रहे हैं उस परिप्रेक्ष्य में सरकार का क्या नज़रिया है। ये अजीब व गरीब स्थिति इस प्रदेश के अंदर है। इसी सरकार ने जो है भू कानून को बदलने का काम किया, जब लोग विरोध करने लग गए हैं तो स्थगित कर दिया है, एक कमेटी का गठन कर दिया है। इस सरकार ने जो है पहले बोर्ड का गठन किया और जब तीर्थ पुरोहित सड़क पर है उसको स्थगित करते हुए इस पर उसको भी जो है कमेटी गठित कर दिया है। प्राधिकरण में भी कमोबेश ये स्थिति है, उसमें भी कमेटी गठित कर दी है। आपके सामने है गैरसैंण या भराड़ीसैंण में कमिश्नरी घोषित की, लेकिन उस पर भी जो है कमेटी का गठन कर दिया है। ये कैसी सरकार है, खुद ही निर्णय लेती है, खुद ही कमेटियों का गठन करती है, उन निर्णयों को जो है स्थगित करने का काम करती है। तो देख रहे हैं उत्तराखंड के लोग, वो समय का इंतजार कर रहे हैं।
धन्यवाद सर, ABP Ganga के साथ बातचीत करने के लिए थे। तो ये नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंह जी थे, जो अब सदन के अंदर सरकार को पूरी तरह से घेरने के लिए रणनीति बना दी है और देखना होगा कल जो सत्र शुरू हो रहा है उसमें किस तरह से सत्ता पक्ष और विपक्ष जनता के मुद्दों को उठाकर सदन के अंदर चर्चा करता है। देहरादून से अपने सहयोगी मनवर रावत के साथ पंकज राणा, ABP Ganga.
साफ है, विधानसभा सत्र को लेकर विपक्ष ने सरकार को घेरने की रणनीति बना ली है, तो वहीं सरकार की ओर से भी सत्र को पूरी तैयारी के साथ ये बताया जा रहा है कि हमने तैयारी कर ली है। विपक्ष का दावा है कि सरकार को घेरने के लिए उनके पास मुद्दों की लंबी फहरिस्त है। वहीं सरकार के मंत्री भी विपक्ष के लिए तैयार हैं कि हम आपके सभी सवालों का जवाब देंगे। कैबिनेट मंत्री बिशन सिंह चुफाल का कहना है कि विपक्ष का काम है सदन के भीतर मुद्दों को उठाना, सरकार उनका सही तरीके से जवाब देती है।
विपक्षी कोई भी उठाता है, कोई भी विषय उठाता है जनता से संबंधित, सरकार उसके लिए बिल्कुल तैयार है। हर विभाग के हमारे मंत्री अपने अपने विभाग की तैयारी करके कोई भी हम उसको उत्तर देने के लिए सक्षम है, तैयार है। और उन्होंने सदन चलाने का काम विपक्ष का भी है, सत्ता पक्ष का भी है।
बड़ी खबर है, 9 दिन से नेशनल हाईवे बंद है। 3 जेसीबी की मदद से खोलने की कोशिश जारी है। बीआरओ ने नदी के किनारे 1500 मीटर का पैदल मार्ग बनाया है। तो देखिए, नेशनल हाईवे की ये स्थिति है कि 9 दिन से वो बंद पड़ा है। मलबा गिरने की वजह से ये हाईवे लगातार बंद बताया जा रहा है। तो 3 जेसीबी 30 मजदूरों की मदद से कोशिश तो की जा रही है, लेकिन लगातार गिरता मलबा एक चुनौती बना हुआ है। अभी तक ये जोशीमठ मलारी हाईवे खुल नहीं पाया है। 9 दिन से ये नेशनल हाईवे बंद है। तो कुल मिलाकर विकल्पों की तलाश करना ही एक रास्ता बचता है, क्योंकि इस हाईवे पर लगातार मलबा गिर रहा है। चार धाम के तीर्थ पुरोहित देवस्थानम बोर्ड का विरोध कर रहे हैं। पुरोहितों के जो गुस्से की आग है वो और भड़कती दिख रही है। केदारनाथ धाम में तीर्थ पुरोहितों ने पुतला दहन करके सरकार के फैसले का विरोध किया, तो वहीं जोशीमठ में बद्रीनाथ धाम से जुड़े जो पुरोहित हैं उन्होंने भी प्रदर्शन किया। तीर्थ पुरोहितों का यह कहना है कि जब तक देवस्थानम बोर्ड को पूरी तरीके से भंग नहीं कर दिया जाता है, उनका ये आंदोलन जारी रहेगा।
देवस्थानम बोर्ड भंग होगा, फिर आगे वार्ता होगी। हमारा एक ही उद्देश्य है कि 27 नवंबर 2019 से पूर्ववत जो हमारी मांग थी वो यथावत रखी जाएगी और उसके बाद ही अन्य काम हम अन्य उनकी सुनवाई करेंगे।
रक्षाबंधन के मौके पर चंपावत के मां बाराही धाम में बग्वाल खोला गया है। कोविड की वजह से इस बार सांकेतिक रूप से ही बग्वाल का आयोजन किया गया है। करीब 8 मिनट तक चले इस बग्वाल में 75 लोग घायल हुए हैं। घायलों में अधिकतर रण बांकुरे ही शामिल रहे हैं। प्रशासन ने कोरोना गाइडलाइन के तहत ही बग्वाल मेले का आयोजन किया। बाहर से लोगों के लिए आने पर रोक लगाई गई है। रक्षाबंधन के मौके पर महिला और बाल विकास मंत्री रेखा आर्या ने डोईवाला में जवानों और अधिकारियों को राखी बांधी। हमारे देश के जवान, अगर उनकी बात करें, रक्षाबंधन के मौके पर भी घर नहीं जा पाते। ऐसे में बहनों की कमी महसूस ना हो, इस तरीके के कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। इसी के तहत मंत्री रेखा आर्या भी पहुंची और जवानों को राखी बांधती नजर आई। उधर मसूरी में रक्षाबंधन के मौके पर कांग्रेस की महिला कार्यकर्ताओं ने शहीद स्थल पहुंचकर पेड़ों को राखी बांधी। इस मौके पर पर्यावरण संरक्षण का संदेश भी दिया। इन महिलाओं का कहना है कि हम सभी की जिम्मेदारी है कि पर्यावरण को साफ सुथरा रखें, साथ ही कोई नुकसान ना हो इसकी भी जिम्मेदारी हमारी ही है। उधर टिहरी में बीजेपी कार्यकर्ताओं ने रक्षाबंधन का त्योहार मनाया। इस मौके पर बहनों ने भाइयों की कलाइयों पर राखी बांधकर लंबी उम्र की कामना की। इस दौरान महिलाओं ने कोरोना वॉरियर्स की लंबी उम्र के लिए भी कामना करते हुए उन्हें राखी बांधी और देखे तस्वीरें आपके सामने। रक्षाबंधन के मौके पर हल्द्वानी जेल में बंद कैदियों के हाथों पर राखी बांधने के लिए उनकी बहनें पहुंची। जेल प्रशासन की सुरक्षा के बीच बहनों ने भाइयों को राखी बांधी। बहनों ने राखी बांधकर अपने भाई की लंबी उम्र की कामना के साथ जल्द रिहाई की भी कामना की। राखी बांधने के दौरान कई बहनें भावुक हो गई। उधर जोशीमठ के उर्गम घाटी में स्थित भगवान बंशी नारायण मंदिर में रक्षाबंधन के मौके पर खास तरीके की पूजा की गई। इस दिन कन्याएं और महिलाएं भगवान बंशी नारायण को राखी बांधती हैं। तो आज सावन महीने का समापन हो गया है। सावन महीने की आखिरी दिन की बात करें तो पूर्णिमा तिथि पड़ती है। सावन की पूर्णिमा और कजरी पूनम भी कहते हैं। सावन में पूर्णिमा के दिन भगवान शिव की पूजा का खास महत्व बताया गया है। इस दिन रुद्राभिषेक का महत्व भी बताया गया है। इसीलिए तमाम मंदिरों में श्रद्धालु भगवान शंकर का जलाभिषेक करने पहुंचे। इस मौके पर नीलकंठ महादेव मंदिर में भी श्रद्धालुओं ने भगवान शिव का जलाभिषेक किया। नीलकंठ महादेव मंदिर ऋषिकेश की पहाड़ियों के ऊपर मौजूद भगवान शंकर का एक बेहद प्राचीन मंदिर है।
जलाभिषेक करने का विशेष महत्व है। जो भी भक्तों की मनोकामना होती है भगवान शंकर उनकी सुनते हैं। जो भी यहाँ पर आते हैं जलाभिषेक करते हैं। नीलकंठ महादेव यहाँ पर स्वयंभू कंठ रूपी लिंग में विराजमान है और भगवान शंकर के यहाँ लाखों भक्त श्रद्धालु यहाँ जलाभिषेक करने आते हैं। कोविड काल के कारण इस बार कम संख्या में भक्त आ रहे हैं, लेकिन फिर भी जो भी आ रहे हैं सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क पहनकर आ रहे हैं और भगवान शंकर का जलाभिषेक।